म्यूजिक किंग कहे जाने वाले दिवंगत gulshan kumar के भाई एक्टर krishna Kumar इन दिनों अपनी बेटी Tishaa Kumar के निधन को लेकर चर्चाओं में है। लेकिन वो अचानक कहाँ गुम हो गए? आखिर ऐसा क्या हुआ कि अचानक ही कहीं गुमनाम हो गए? उनके करियर का सूरज कैसे अस्त हुआ? चलिए आज जानते हैं आज कहाँ है bewafa sanam के एक्टर। साथ ही हम आपको उनकी बेटी के बारे में भी बताने वाले हैं। म्यूजिक किंग कहे जाने वाले दिवंगत gulshan kumar ने अपने करियर में काफी प्रसिद्धि हासिल की, लेकिन उनके भाई और एक्टर krishna Kumar के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने भी फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर बनाने की खूब कोशिश की, लेकिन वो बुलंदी तक नहीं पहुंच पाए जहां तक कि उन्होंने अपने सपने देखे थे और अपने कदम आगे बढ़ाए थे। Krishna Kumar म्यूजिक किंग कहे जाने वाले दिवंगत gulshan kumar के छोटे भाई है। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म आजा मेरी जान से की थी, लेकिन उनकी ये पहली ही फिल्म फ्लॉप रही। इसके बाद उसी साल उनकी दो और फिल्में कसम तेरी कसम और शबनम रिलीज हुई। दोनों फिल्मों को दर्शकों का अच्छा रिस्पॉन्स मिला था, जिससे krishna Kumar रातों रात स्टार बन गए। हीरो बनना चाहते थे gulshan kumar. Gulshan kumar और krishna Kumar के पिता चंद्रभान कुमार दुआ दिल्ली के दरियागंज इलाके में रहने वाले थे, जो फलों की जूस की दुकान लगाया करते थे। गुलशन जब थोड़ा बड़े हुए तो घर की तंग हालत को संभालने के लिए पिता के साथ ही जूस की दुकान पर काम करने लगे। तब उनका छोटा भाई krishna Kumar पढ़ाई कर रहा था। gulshan kumar शुरू से ही एक्टर बनना चाहते थे। एक दिन उन्होंने अपने पिता से कहा कि मैं मुंबई जा रहा हूं हीरो बनने। नहीं बनी बात, करी घर वापसी। gulshan kumar ने मुंबई में एंट्री की। एक हफ्ता उन्होंने गुरुद्वारे में बता बिताया और धक्के खाने के बाद उनको ये बात समझ में आ गई कि नए चेहरों को यह मौका मिलना आसान काम नहीं है, जिसके बाद वे दिल्ली वापस लौट गए और फिर से जूस बेचने लगे। उस समय उनको गाने सुनने का काफी शौक था, लेकिन उस समय कैसेट्स बहुत महंगे बिकते थे। उन्होंने दिमाग लगाया और कैसेट्स की दुकान खोली, जो चल निकली। मुंबई आकर बदला कंपनी का नाम। इस काम में उनकी मदद उनके छोटे भाई krishna Kumar ने भी की। इसके बाद दोनों उन्नीस सौ तिरासी में मुंबई आ गए, जहां उन्होंने एक कंपनी खोली। gulshan kumar भगवान शिव के बड़े भक्त थे, इसलिए उन्होंने उनके त्रिशूल शब्द से ही टी से कंपनी का नाम t- series रख दिया। पहली बार उनकी कंपनी को बड़ी कामयाबी उन्नीस सौ अट्ठासी में तब मिली जब फिल्म आई कयामत से कयामत तक। इसके साउंड ट्रैक t- series ने ही बनाए थे। रातों रात चमकी कंपनी की किस्मत। रातों रात गाने सुपरहिट हो गए और t- series देश की मशहूर कंपनी में से एक हो गई। इसके बाद अनुराधा पौडवाल से लेकर gulshan kumar के भक्ति गीत t- series के कैसेट्स पर पूरी देश में जाने लगे। अब पैसा आने लगे तो उन्होंने फिल्मों में भी पैसा लगाना शुरू कर दिया। उन्नीस सौ नब्बे में बतौर प्रोड्यूसर उन्होंने फिल्म आशिकी ने बॉक्स ऑफिस पर तगड़ी कमाई की।
हाँ, हालांकि गुलशन खुद तो स्टार नहीं बन पाए, लेकिन उन्होंने अपने भाई को जरूर स्टार बनने की पूरी कोशिश की। गुलशन ने ऐसे लॉन्च किया था भाई। gulshan kumar ने खुद प्रोड्यूसर बनकर साल उन्नीस सौ इक्यानवे में डायरेक्टर केतन आनंद के साथ मिलकर आई आजा मेरी जान बनाई, जिसमें शम्मी कपूर, प्राण जैसे दिग्गजों कलाकार को रखा गया। ये फिल्म उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी। फिर उसी साल आई आजा मेरी जान, जिससे उन्होंने पहली बार अपने छोटे भाई कृष्ण कुमार को लॉन्च किया, लेकिन फिल्म फ्लॉप रही। उसी साल फिर उसकी दूसरी फिल्म कसम तेरी कसम आई, जो भी फ्लॉप रही। ऐसे बनाया भाई को सुपरस्टार। इसके बाद उन्होंने अपने दिमाग लगाया और भाई को तीसरी फिल्म की तैयारी शुरू हुई, जिसके लिए अनुराधा पौडवाल, सोनू निगम और उदित नारायण जैसे सिंगर से फिल्म के गाने गवाए। इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के साथ साथ उन्होंने इसका डायरेक्शन भी किया। फिल्म में कृष्ण कुमार के साथ शिल्पा शिरोडकर को लीड में रखा गया। यह फिल्म थी सनम बेवफा, जो उन्नीस सौ पंचानवे में आई थी और ये जबरदस्त ब्लॉकबस्टर रही। ऐसे गुमनाम हो गए कृष्ण कुमार। इस फिल्म के दो साल बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में gulshan kumar की हत्या हो गई। उस वक्त उनके बच्चे छोटे थे और पूरी t- series कंपनी को कोई संभालने वाला नहीं था, जिसकी बीड़ा कृष्ण कुमार ने अपने कंधों पर ले लिया और अपने स्टार बनने का सपना छोड़ भाई के बच्चों की परवरिश में लग गए। उन्होंने एक्टिंग की दुनिया से दूरी बना ली और ऐसे एक उभरता सितारा कृष्ण कुमार कहीं गुमनाम होकर रह गए। लेकिन अगर इस एक्टर की बेटी के बारे में बात की जाए तो हाल ही में उनकी बेटी का देहांत हो गया। छह सितंबर दो हज़ार तेईस को जन्मी तिशा कृष्ण कुमार और तानिया सिंह की बेटी थी। कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तिशा को कैंसर था, हालांकि अभी तक इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई। तिशा कृष्ण को लाइमलाइट से दूर रहना काफी पसंद था, यही वजह थी वो मीडिया की नजरों में भी कभी नहीं आई। उन्हें आखिरी बार नवंबर दो हज़ार तेईस में देखा गया था, जब वो रणबीर कपूर और रश्मिका मंदाना अभिनीत फिल्म एनिमल के प्रीमियर में शामिल हुई थी। उस समय वो अपने पिता कृष्ण कुमार के साथ रेड कारपेट पर पेपराजी के लिए पोज देती नजर आई थी। एक बार फिर आपको बताते चले कि कृष्ण कुमार अभी bollywood में फेमस एक्टर थे। उनकी फिल्म bewafa sanam आज भी दर्शकों के बीच काफी फेमस थी। इस फिल्म के गाने नब्बे के दशक के चार्ट बस्टर बन गए। फिल्म में उनकी हीरोइन थी शिल्पा शिरोडकर। कृष्ण कुमार ने अपने साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म आजा मेरी जान से अपने करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद इसी साल एक्टर की दो फिल्में और रिलीज हुई, कसम तेरी कसम और शबनम, और फिर ये कलाकार रातों रात स्टार बन गए थे। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye.